हालो एवरिवान, वेल्कम बेक टू मैं चैनल, आज हम बनाने जा रहे हैं कंडेंस मिल्क और इसे घर पर बनाना बहुत ही असान है, चलिए देखते हैं, इसके लिए सबसे पहले हमें कड़ाई दे लेंगे, आप ध्यान रखें कड़ाई को हमने बहुत अच्छे से साफ कर लि लिया है, यह मैंने मलाई उत्रा हुआ दूद लिया है, आप चाहें तो फुल क्रीम ले सकते हैं या टोन ले सकते हैं, आप किसी भी दूद से कंडेंस मिल्क बना सकते हैं, लेकिन कंडेंस मिल्क के फ्लेवर में या टेस्ट में या टेक्स्चर में बिल्कुल भी फरक नहीं हम स्टार्टिंग में ही डाल देते हैं क्योंकि जैसे जैसे चीनी मेल्ट होगी वैसे वैसे उसका कारमलाइज कलर आएगा इसमें बहुत अच्छा से और जो आप क्रीमी टेक्स्चर आप देखते हो मार्केट में मिल्कमेट का सेम वैसे ही घर में भी इसी से ही आता है अब हम इसमें दूद में थोड़े से लम्स पढ़ सकते हैं या थोड़ा सा लेयर्स आ सकती हैं जो हम बिल्कुल नहीं चाहते हम इस दूद को मीडियम से हाई फ्लेम पर लगाता चलाते हुए पकाते रहेंगे जब तक कि इसकी क्वांटिटी तकरीबन वन फोर्थ नहीं रह जाती कंडेंस मिल्क को हम एक महिने तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और छे महिने से जादा हम इसे फ्रिजर में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका कुछ मीठा बनाने का दिल हो जैसे खीर या फिर कस्टर्ड या फिर मिल्क शेक्स इसमें ये थोड़ा सा कंडेंस मिल add curry और उसका स्वाथ दोगना हो जाता है और ये देखिए काफी गाड़ा हो चुका है तक्रीबन इसकी quantity आधी हो चुकी है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा और ये देखिए बेकिंग सोडा डालते हैं इसमें काफी सारी जाग बन जाती है और अब काफी हमारा दूद काफी गाड़ा होना शुरू हो चुका है तो अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और यह जो आपको इसके उपर जाग दिखाई दे रही है वो दीरे-दीरे अपने आप खतम हो जाएगी और जो इसका टेक्च्चर है बहुत स्मूध सिल्की हो जाएगा बस हमें ध्यान रखना है कि इससे लगातार चलाना है और इसके किनारों से हमें दूद छुडाते रहना है इस तरह से स्क्रेच करते हुए और ये देखिए दूद काफी गाड़ा हो चुका है इसमें बड़े-बड़े बबल्स भी आ रहे हैं अब ये आल्मूस्ट तयार है बस इसमें और थोड़ा सा कलर आ जाए फिर हम इसका गैस बंद कर देंगे आप ध्यान रखिए कि इसको ओवरकुक ना करें वरना ये थंड़ा होने के बाद आपको लगे कि काफी गाड़ा है तो आप इसमें दो चमच गरम दूट डाल के आप इसकी consistency ठीक कर सकते हैं और थंड़ा होने के बाद अगर आपको ये थोड़ा पत्ना लगे तो आप इसको और उबाल के गाड़ा कर सकते हैं और condensed milk से आईस क्रीम ब कुलफी फलूदा बनाना चाहते हैं तो इस condensed milk में सादा दूद आड़ करिए दो चमच मलाई डालिए और बस इसको freezer में सेट होने रग दीजे पहुत ही बढ़िया मटका कुलफी या फलूदा कुलफी बन करके तयार हो जाती है और ये हमारा दूद काफी गाड़ा हो चुक हम इसे room temperature पर ठंडा होने देंगे फ्रिज में या कहीं और नहीं रखेंगे और साथ ही हम इसे ढखका रखेंगे ताकि इसके उपर मलाई या दूद की कोई भी एक layer उपर ना जमें और ये देखिए ये बिल्कुल room temperature पर ठंडा हो चुका है अब आप देखिए इसकी consistency आप सकते हैं ये बिल्कुल perfect condense milk बनकर के तयार है और अब हम इसे इस ball में transfer कर देंगे और हम इसे काफी सारी desserts जैसा कि मैंने आपको बताया कि काफी सारी जगा हम इसे use कर सकते हैं और इसका जो silky और smooth texture बच्चों को बहुत पसंद आता है तो आप इसे हमेशा अपने fridge में store करके लखें ताकि आपको कोई भी dessert बनाना हो तो आप उसे चुटकियों में बना सकते हैं तो I hope कि ये recipe आपको पसंद आई होगी और अगर आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल Rita Arora recipes को like, subscribe और share जरूर कीजिए और साथ ही लगे bell icon पर जरूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस्स ना करें और ये बिलकुल फ्री है